नमस्कार फ्रेंड, मैं हूं चंदन पटेल और देखिए आज मैं बात करने जा रहा हूं आईएफएल सिक्योरिटी पर। आप यहां पे देख सकते हैं लगभग ये छः परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है इस स्टॉक में। और अगर मैं इस स्टॉक का चार्ट लगाऊं तो आप यहां पे देख सकते हैं किस लेवल पर आपको खरीदारी करना है। यहाँ पे देखिए मैंने वनडे का चार्ट लगाया, आप ध्यान से देखिए वनडे के चार्ट में ये इतना ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिल रहा है इस स्टॉक में। अगर ये लगभग अट्ठासी रुपये से लेके चौरासी रुपये के आसपास आ, आता है तो एक ये फर्स्ट सपोर्ट का लेवल है कि जहां आपको ख़रीदारी करने को मिल सकता है और ख़रीदारी आप यहां पे कर सकते हैं। अगर उससे ज़्यादा नीचे गिरता है तो एक और सपोर्ट का लेवल बनता है, जो लेवल बनता है लगभग सत्तर रुपये से लेके साठ रुपये के आसपास। फिर अगर वहाँ से करेक्शन होता है तो पचास रुपये का एक बहुत ही बड़ा सपोर्ट का लेवल है और एक बड़ा सपोर्ट का लेवल तो सत्तर रुपये का भी है। अगर यहाँ से अगर ये करेक्शन होता है तो इस लेवल पे जाने की कोशिश करेगा। लेकिन देखिए मैं आप लोगों को डीमोटिवेट करना नहीं चाहता हूँ कि इतनी बड़ी ज़्यादा गिरावट हो नहीं सकती। अगर हो सक हो जाए, मतलब अगर बजट गलत आ जाए, बजट अनाउंसमेंट जो होने वाला है वो अगर थोड़ा कुछ प्रॉब्लम जैसा है तो मार्केट में ज़्यादा करेक्शन हो सकता है, ठीक है। तो ये चार्ज, ये चीज़ें आप ध्यान से देखिए। देखिए जो नेक्स्ट कंपनी है उस कंपनी का नाम है किलपेस्ट इंडिया। आप देखिए इस कंपनी में ज़्यादा गिरावट नहीं हुई है, लगभग दो परसेंट की गिरावट हुई है ऑलरेडी। इस कंपनी में बहुत ही ज़्यादा गिरावट हो चुकी है, ठीक है। और आप अगर यहाँ पे देखिए मैंने वनडे चार्ट लगाया है और वनडे चार्ट में आप देख सकते हैं ये बहुत ही ज़बरदस्त करेक्शन हुआ है। आप देखिए कैंडल तो बहुत ही लो ये बना रहा था, लगभग चार सौ पाँच रुपये का लो बना रहा था, वहाँ से बहुत ही ज़बरदस्त करेक्शन हुआ है किलपेस्ट में। और यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग चार सौ बीस का जो सपोर्ट का लेवल था वो भी तोड़ के निकल गया और चार सौ का जो लेवल था उसके आसपास ये चला गया था। तो देखिए जो इसका जो एक बहुत ही बड़ा सपोर्ट का लेवल है वो लगभग चार सौ रुपये के आसपास बड़ा सपोर्ट का लेवल है। तो आप ध्यान से देखिए, अगर इस लेवल पर आपको अगर मिलता है तो आपको ज़रूर से ज़रूर ख़रीदारी करनी चाहिए। अगर इससे ज़्यादा अगर गिरावट होती है तो लगभग ये तीन सौ साढ़े तीन सौ का लेवल ये टच करने की कोशिश करेगा। देखिए जो तीसरे नंबर पे स्टॉक है उस स्टॉक का नाम है लक्स इंडस्ट्रीज़, ठीक है। लगभग चार परसेंट की गिरावट यहाँ पे देखने को मिल रही है। और यहाँ पर अगर हम चार्ट लगाएं, चार्ट देखिए वनडे का, आप यहाँ पे चार्ट देखिएगा। देखिए मैं वनडे का चार्ट लगाया हूँ और वनडे के चार्ट में ये जो सपोर्ट का इसका लेवल था आप यहाँ पे देख सकते हैं लगभग चौंतीस सौ छाछठ का इसने लो बनाया, ठीक है, और उसी के आसपास इसका सपोर्ट का लेवल है, आप देख सकते हैं सपोर्ट का लेवल है। अगर यहाँ से अगर ये और करेक्शन होता है तो आप ध्यान से सुनिए, अगर इस लेवल से अगर ये करेक्शन होता है तो लगभग बत्तीस सौ रुपये का एक बड़ा सपोर्ट का लेवल बनेगा, ठीक है। और बत्तीस सौ से अगर ये करेक्शन होता है तो सीधे ये लगभग दो सौ, दो हज़ार रुपये के आसपास आने की कोशिश करेगा, ठीक है। और मेरे को लगता है बत्तीस सौ का एक बहुत ही बड़ा सपोर्ट का लेवल होना चाहिए, इससे ज़्यादा तो गिरना नहीं चाहिए ये स्टॉक। देखिए जो नेक्स्ट कंपनी है वो मास्टेक और ये आईटी की कंपनी है। आप यहाँ पे देखिए ये लगभग पाँच परसेंट गिरावट देखने को मिली इस स्टॉक में। और अगर हम इस स्टॉक का अगर हम वनडे का चार्ट देखते हैं तो आप वनडे का चार्ट देखिए किस तरीके से इस स्टॉक में भारी गिरावट हुई है। लगभग ये आर एस आई तीस और चालीस के बीच में आ चुका है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे इसका सपोर्ट का लेवल है वो लगभग सपोर्ट का लेवल चौबीस सौ रुपये के आसपास दिखाई देता है, पच्चीस सौ से लेके चौबीस सौ रुपये के आसपास। अगर ये आपको स्टॉक अगर उतने के आसपास मिलता है तो आपको ज़रूर से ज़रूर कुछ ना कुछ ख़रीदारी करनी चाहिए। और इसका जो एक बड़ा सपोर्ट का लेवल रहेगा वो लगभग बाईस सौ पचास रुपये के आसपास रहेगा। इस यहाँ पे ये बड़ा सपोर्ट का लेवल है और यहाँ पर ये सपोर्ट ले सकता है। आप ध्यान दीजिए, अगर ये स्टॉक अगर ज़्यादा गिरता है तो लगभग बाईस सौ पचास रुपये के आसपास इसका बड़ा सपोर्ट का लेवल है, वहाँ तक ये जा सकता है, ठीक है। फ़िलहाल तो जो सपोर्ट का लेवल रहेगा वो लेवल लगभग चौबीस सौ बारह रुपये के आसपास रहेगा, लगभग चौबीस सौ के आसपास, ठीक है। तो आपकी नज़र पूरी बनी रहनी चाहिए। अगर यहाँ से लेवल तोड़ता है तो ये लगभग बाईस सौ पचास रुपये के आसपास ये आ, रुकने की कोशिश करेगा, ठीक है ना। Okay, thank you friend.